हेलो स्टुडेंट्स आज हम चैप्टर 3 संख्याओं के साथ खेलना प्रश्णावनी 3.5 से पांचवा छटा और सात्वा कोशन सोल्व करेंगे तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए कोशन नमबर 5 देखिए पांच अंको की सबसे चोटी संख्या लिखिए और उसे अभाजे गुणन खंडों के रूप में व्यक्त कीजिए तो इस कोशन में हमें खा गया है कि हमें पहले पाँच अंकों की सबसे चोटी संख्या लिखनी है और उसके बाद उसके अभाजिक गुणनखन लिखनी है तो पाँच अंकों की सबसे चोटी संख्या कौन सी होगी तो पाँच अंकों की सबसे चोटी संख्या कौन सी है देखे, पहले 1 लिखेंगी और उसके बाद 4 0 लिख देंगे 1, 2, 3, 4 देखे ये पाँच अंक बन गए 1, 2, 3, 4, 5 अंक बन गए तो 5 अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी है? 10,000 ये क्या है 5 अंकों की सबसे छोटी संख्या अगर आपसे पूछा जाए चार अंकों की सबसे चोटी संख्या कौन सी है तो चार अंकों की सबसे चोटी संख्या कौन सी होगी एक और उसके बाद हम क्या करेंगे तीन जिरो लिख देंगे तो ये देखिए चार अंक बन गए एक, दो, तीन, चार तो चार अंकों की सबसे चोटी संख्या कौन सी होगी एक हजार होगी अब कोशन में पांच अंकों की सबसे चोटी संख्या कहा गया तो मैंने लिख दी पांच अंकों की सबसे चोटी संख्या क्या है ये है अब इसके हमें क्या करने है अब हाज ये गुणनखंड ग्याद करने है तो अब देखे इसके अब हाज ये गुणनखंड ग्याद करने है तो हम देखे दो से स्टार्ट करेंगे देखे ये दो से कट जाएगा क्योंकि इसके लास्ट का अंक क्या है जीरो है तो जिस भी संक्या का लास्ट का अंग जीरो, दो, चार, छे, आठ होता है, वह संक्या दो से कट जाती है, तो इसका मतलब ये दो से कट जाएगा, तो मैं इसे दो से काट लूँगी, मतलब दस हजार को मैं किस से भाग दे दूँगी, दो से भाग दे दूँगी, तो इसे दो से भाग देंगे तो क्या आएगा देखे इसे दो से भाग देदेंगे दो पंजे दस ठीक है और यह तीन जीरो ऐसे ही आ जाएंगी क्या आए पांच हजार ठीक है अब देखे फिर इसके लास्ट करण कजिरा तो यह दुबारा दो से ही कट जाएगा 2 से ही से काट लेंगे 5,000 को हम kis से भाग देंगे 2 से भाग देंगे देखे 5000 को 2 से भाग देंगे कितने पे जायेगा 2 दूनी 4 5 में से 4 गाई, जो उपर से उतारा 0 तो 2 पंजे 10 ठीक है, ये कट गया ठीक हाँ, अब बाकी ये 2 0 रहा गई तो यहां क्या आ जाएगा, पच्चिस सो, दो हजार पांच सो, ठीक है, अब देखे, दुबारा जीरो है, तो यह दुबारा दो से ही कट जाएगा, इसको हम दुबारा दो से भाग देंगे, तो दो से भाग देंगे, तो दो हजार पांच सो को दो से भाग देंगे, तो दो ए यहां पर लिख देंगे हम, तो कितना आया, 1250, अब देखें, फिर 0 है, फिर इसको हम 2 से काट लेंगे, 2 से भाग देंगे, कितने पर जाएगा, 2 ची के 12, ठीक है, 2 ची के 12, दो दिन चाह, 5 मिस चाहर गया, 2 पंजे 10, 625 आएगा, अब देखिए, यह 3 से तो भाग नहीं होगा, 2 से भाग नहीं हो सकता है, क्योंकि इसका लास्ट का अंक क्या है, 5 है, ठीक है, 0, 2, 4, 6, 8 हो, तभी वह 2 से भाग हो, अब लास्ट का अंक देखिए, क्या है, इसका 5 आते, 2 से भाग नहीं होगा, यह 3 से ही भाग नहीं हो रहा है अब हम इसको किस से भाग दे देंगे 5 से भाग्स हो जाएगा पांच से जाएगा यह इसको पांच से भाग देंगे तो क्या आएगा पच्चिस आएगा फिर देखें ये पच्चिस है ये फिर पांच से कट जाएगा पांच बंजे पच्चिस और ये किस पर जाएगा पांच पर ही जाएगा पांच एकम पांच ठीक है तो ये सब क्या है इस पांच अंकों की सब से चोटी संख्या कोंसी थी 10,000 और हमने उसे अभाजे गुणनखंड के रूप में व्यक्त कर दिया था हमने उसके अभाजे गुणनखंड लिख दिये ये सब क्या थे उसके अभाजे गुणनखंड थे ये ठीक है तो ये था कोशन नमबर पांच अब कोशन नमबर 6 solve करेंग अब दो करमागत अभाजे गुणनखंडों में यदि कोई संबंध है तो लिखिये तो सबसे पहले हमें क्या क्या गया है कि 1179 के अभाजे गुणनखंड लिखने है तो पहले हम वो गुणनखंड लिख लेंगे तो देखे 1739 के अब भाजे गुणनकर लिखने है तो ये जो संख्या है 7 से कटती है ठीक है इसके अलावा ये 2, 3, 4, 5, 6 से किसी से नहीं कट रही है सीधे किसे कट रही है 7 से कट रही है तो मैं इस संख्या को 7 से भाग देके देख लूँगी कितना आया 32 आया ठीक है 7, 4, 8, 7, 5, 35 5 पर बढ़ा हो रहा है 35 तो कितने पर जाएगा 4 पर 7, 4, 8, 12 में से 8 गए 4 उपर से 9 उतारेंगे हम क्या आया 49 तो ये कितने पर जाएगा अब 7, 7, 49 तो इसका मतलब जब हमने 7 से इसे काटा तो क्या आया 247 अब देखे 247 किस पर गटेगा 247 सीधा 13 पर कटेगा किस पर गटेगा ये 13 पर तो अब 247 को मैं 13 से भाग दे़ूँगी तो देखे 247 को 13 से भाग देंगे तो देखे 24 देख लेंगे 13 एकम 13 तेरा दूनी 26 26 बढ़ा हो रहा है 24 जोटा है तो कितने पे जाएगा एक पे 13 एकम 13 4 में से 3 गए 1 ठीक है 2 में से 1 गए 1 और उपर से क्या हो तारा 7 तो यह देखिए यह कितने पे जाएगा 13 निमे 117 तो इसका मतलब क्या आया 19 आया तो यहां के आ जाएगा 19, अब देखे 19 किस पे कटता है, अपने आपरी कटता है, तो 19 से कम 19, तो 1739 के अब भाजे गुणनखंड कौन से है, 7 गुणा 13 गुणा 19, यह क्या है अब भाजे गुणनखंड, अब आगे कोश्चन में क्या गया है, कि उन्हें आरोही करम में व्यव अब हमें इन्हें कैसे करना है, आरोही करम में व्यवस्थित, आरोही मतलब बढ़ते करम में व्यवस्थित करना है, तो देखे गुणनखंडों को आरोही करम में व्यवस्थित करने, पर मतलब गुणनखंडों को हम आरोही करम में लिख रहे हैं, आरोही करम मतलब बढ़त गंडों में यदि कोई संबंध है तो लिखिए करमागत मतलब करम से लगातार मतलब एक के बाद एक उनमें अगर कोई संबंध है तो बताईए देखिए दो करम से गुड़नगं कौन से है साथ और तेरा है ठीक है ये करम से है एक के बाद दूसरा कौन से है तेरा तो करम से ल कि अगले करम से कौन से लगे है गुड़नखंड 13 और 19 ठीक है 7 और 13 इसके बाद 13 के बाद अगला गुड़नखंड कौन से है 19 तब ये दो गुड़नखंड करम से अब अगर मैं 19 में से 13 घटा दूँ तो कितना आ रहा है 6 तो उन्होंने कहा है कि इन में जो एक करम से लगे है गुड़नखंड इन में कोई संबंद आपको दिख रहा है तो हाँ हमें एक संबंद दिखा हमें क्या संबंद दिखा कि दो करम से जो लगे है गुड़नखंड उनको जब मैं घटा आ रही हूं तो उनका अंतर क्या आ रहा है 6 आ तो ये संबंद है तो संबंद क्या है दो कर करमागत अभाजे गुणन खंडों का अंतर 6 आ रहा है ये क्या है संबंध है ठीक है अब कोशन नमबर 7 सोल करेंगे कोशन नमबर 7 देखें तीन करमागत संख्याओं का गुणन फल सदेव 6 से विभाजे होता है इस कथन को कुछ उधानों की सायता से सपश्ट कीजे तो इसमे संख्याओं ठीक है लगातार जो ये संख्याओं इन्हें करमागत संख्याओं का गया तो अगर मैं इन में से तीन करमागत संख्याओं लूँ और उन्हें गुणा करूँ तो गुणा करने पे जो संख्या यानि जो गुणन फल आ रहा है वो 6 से विभाजे होता है मतलब 6 से कट जाता है ये इस कथन में कहा गया है हमने इसकी पुष्टी करनी है कुछ उधारन दे कर तो देखे पहला उधारन मैं दे रही हूँ तीन करमागत संख्याइं ले ली मैंने एक दो तीन ठीक है ये करम से लगी हुई है ने संख्याएं एक दो के बाद तीन ठीक है ये क्या है करम से लगी है अब इनका क्या है गुणनफल ग्याद करना है गुणनफल मतलब इने गुणा करना तो इन तीनों को मैं गुणा कर लूँगी देखे एक गुणा दो गुणा 3 इन्हें गुणा करेंगे तो क्या आया या एक दुन्य दो फिर 2 को 3 से गुणा करेंगे दो तीए 6, 6 आया इनको गुणा करके तो ये जो 6 आया देखेंगे чисे से विभाज है मतलब 6 से कट जाता है छे तो Tacs से कटी जाता हैं 6 कम 6 तो इनका गुणनफल क्या आया छे आया जो की छे से विभाजे है मतलब जो की छे से कट जाता है ठीक है कुछ उधारन देने है तो एक उधारन तो मैंने दे दिया अब एक और उधारन दे देंगे हम अब देखिए अब मैंने तीन करमागत संख्याय कों से लिए है दो तीन चार ये भी क्या है करम से लगी हुए है देखिए दो तीन चार ये क्या है करम से है एक के बाद एक है अब इनका गुणनफल ग्यात करेंगे देखिए मतलब इने गुणा करेंगे दो गुणा तीन गु और यह चोबिस भी क्या है छे से कट जाता है तो चोबिस आया है इनका गुणनफल जो की छे से विभाजे है अब एक और एक्जैम्पल दे देंगे हम अब देखिए अब मैंने तीन करमागत संख्याई कौन से लिया है पाँच छे और साथ लिया है आप कोई भी संख्याई ले सकते है आठ नो दस ले सकते है पर तीन होनी चाहिए और करम से होनी चाहिए दस ग्यारा बारा ले सकते है ग्यारा बारा तेरा ले सकते है कोई भी इनों करम से लगी हुई हो वो संख्याय आप ले सकते हैं अब इनका गुणनफल ग्याद करना है तो देखिए पांच गुणा छे गुणा साथ इन्हें गुणा कर लिजेंगे पांच ची के तीस तीस को साथ से गुणा करेंगे कितना आएगा 210 तो इनका गुणनफल क्या आया 210 आया है जो की 6 से विभाजे है आप बहुत इग्जैंपल दे सकते हैं इसके और भी काफी उधारन है तो मैंने सिरफ तीन ही उधारन दिये हैं इसमें हमें यही का गया था कि कोई भी करम से संख्याय लेनी है तीन और जब उनको गुणा कर रहे हैं तो जो संख्या आ रही ह है वो छे से कट रही है ऐसे कुछ उधारन देने है तो मैंने उधारन दे दिये करम से लेनी है बस संख्याय और तीन संख्याय लेनी है ठीक है तो यह था कोशन नमबर 7 तो आज हमने 5th 6th तो 7th question solve करा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेर एंड अब्सक्राइब थैंक यू